हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी। आज के सेशन में हम डिटेल से डिस्कस करने वाले हैं जो स्टूडेंट्स ccmn counselling participate करें या ccmt counselling participate करें तो उन स्टूडेंट्स का NITs में, GFTIs में या ट्रिपल ITs में Physical Reporting कब होगा। आप में से बहुत सारे स्टूडेंट का ये सवाल है, बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज हो रहे हैं कि सर हमें जो रेगुलर राउंड में सीट मिला था उसके बाद में हमें प्रोविजनल एडमिशन लेटर मिला है, उसके अंदर हमारा टाइम ड्यूरेशन है Physical Reporting का 17 अगस्त से लेकर 21 अगस्त तक का, और आपने ccmn का जो शेड्यूल है वहाँ पर भी आपका Physical Reporting का टाइम 17 अगस्त से 21 अगस्त तक का टाइम है। तो क्या सर इसी के अंदर हमारा Physical Reporting होगा या इसमें से जो टाइम ड्यूरेशन दे रखा है इसमें किसी भी डेट में जाके हम Physical Reporting कर सकते हैं? तो स्टूडेंट्स आपको इसको लेकर बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। ये जो ccmn ने जो शेड्यूल दे रखा है 17 अगस्त से लेकर 21 अगस्त तक का, ये केवल आपका क्या है, टेंटेटिव शेड्यूल है। क्या है, टेंटेटिव शेड्यूल है। समझ गए आप। आपका Physical Reporting कब होगा, कौन सी डेट को आपको एनआईटी में पहुंचना है, कौन सी डेट को, किस तारीख को आपको एनआईटी में पहुंचना है, कब आपको रिपोर्ट करना है, ये आपका डिसाइड करेगा अलॉटेड इंस्टीट्यूट। कौन डिसाइड करेगा? Allotted institute. अगर आपको एनआईटी अलॉट हुई है तो आपका जो इंडिविजुअल एनआईटी है, कौन सा एनआईटी है, उसकी वेबसाइट पे ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा। अगर ट्रिपल IT है तो उसकी वेबसाइट पे ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा Physical Reporting कब करनी है। जैसे ही IIST है, स्लाइड पंजाब है, उनकी भी वेबसाइट पे क्या आएगा, ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा कि आपको Physical Reporting के लिए कब आना है। जैसा कि स्टूडेंट्स आप जानते हैं एमएनआईटी जयपुर का Physical Reporting के लिए ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका है। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं 16 अगस्त को स्टूडेंट को पहुंचना है Physical Reporting के लिए। कब पहुंचना है? 16 अगस्त को एमएनआईटी जयपुर आपको पहुंचना है Physical Reporting के लिए। आप में से बहुत सारे स्टूडेंट का सवाल होगा कि सर 17 अगस्त को एनएसआर राउंड का रिजल्ट आएगा, 17 अगस्त को एनएसआर राउंड का रिजल्ट आएगा तो उनको Physical Reporting कब करना होगा, उनका तो मिस हो जाएगा, उनको अलग से टाइम मिल जाएगा। जो 17 अगस्त को रिजल्ट आएगा उनका कॉलेज अगर चेंज हो जाएगा तो उनको अलग से टाइम मिल जाएगा, वो 21 अगस्त तक Physical Reporting कर सकते हैं और आप अपने अलॉटेड इंस्टीट्यूट से कंसल्ट भी कर सकते हैं। इसके साथ स्टूडेंट्स आप देख पा रहे होंगे एनआईटी जालंधर का भी Physical Reporting के लिए क्या आ गया है, ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ गया है। 17 अगस्त से 19 अगस्त के अराउंड आपको Physical Reporting करना होगा। आप 17 को भी आ सकते हैं, 18 को भी आ सकते हैं, 19 को भी आ सकते हैं और लगभग 21 से आपकी क्लासें वगैरह स्टार्ट हो जाएगी, ओरिएंटेशन आपका स्टार्ट हो जाएगा और Physical Reporting वाले दिन ही आपको हॉस्टल वगैरह अलॉट हो जाएगा। इसके साथ ही ट्रिपल IT Lucknow का भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका है और भी बहुत सारी NITs का ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका है। हालांकि कुछ NITs हैं जिनका अभी डेट आया नहीं है, Physical Reporting कंफर्म नहीं हुआ है, उनका भी 3-4 दिन के अंदर, विद इन 1 वीक के अंदर उनका कंफर्म हो जाएगा, ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ जाएगा कि कब स्टूडेंट को Physical Reporting के लिए यहाँ पर आना है। तो स्टूडेंट समझ गए आप, Physical Reporting का जो टाइम ड्यूरेशन है ना 17 से 21 वो नहीं है, वो केवल टेंटेटिव है। आपको इंडिविजुअल इंस्टीट्यूट से कंफर्म करना होगा अगर आपको नोटिफिकेशन नहीं मिल रहा है तो, नहीं तो आप उनकी वेबसाइट पे नोटिफिकेशन चेक कर लीजिए, जिनका भी आया नहीं है उनका भी अपडेट हो जाएगा तीन चार दिन के अंदर। तो जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ रहा है उसके अकॉर्डिंग स्टूडेंट्स आपको रिपोर्टिंग करना है। हालांकि एक दो एनआईटी है जहां पर स्टूडेंट्स को हॉस्टल नहीं मिल रहा है। कौन सी एक दो एनआईटी है, तो आपका एनआईटी श्रीनगर हो सकता है, वहाँ पर भी आप कंफर्म कर लेना अच्छे से। और एक एनआईटी रायपुर है जहाँ स्टूडेंट्स को हॉस्टल नहीं मिल रहा है, और एक एमएनआईटी जयपुर है जहाँ पर बॉयज़ को हॉस्टल नहीं मिल रहा है, गर्ल्स को मिल रहा है लेकिन बॉयज़ को नहीं मिल रहा है। हालांकि दो तीन महीने बाद एमएनआईटी जयपुर में भी मिल जाएगा और एनआईटी जालंधर में सबको हॉस्टल मिल जाएगा, वहाँ पर ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है। बाकी सभी NITs रह गई हैं उनमें सब में हॉस्टल आपको मिल जाएगा, हॉस्टल को लेकर कोई प्रॉब्लम नहीं है स्टूडेंट से। इसके साथ स्टूडेंट्स का सबसे बड़ा डाउट ये होता है कि सर Physical Reporting के टाइम पर हमें कौन कौन से डॉक्यूमेंट रेडी करके ले जाने हैं, क्या क्या डॉक्यूमेंट हमें कलेक्ट करने होंगे। तो स्टूडेंट्स क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको ले जाने हैं, क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको रेडी करने हैं, इसका डिटेल से प्रॉपर मैं आपको कल वीडियो प्रोवाइड करवा दूंगा। कल तक आपको वीडियो मिल जाएगा डिटेल से कि आपको जो एजुकेशनल डॉक्यूमेंट है उनके साथ आपको फिजिकल फिटनेस सर्टिफिकेट कैसे बनाना है, किस फॉर्मेट में बनाना है आपको, और इस एंटी रैगिंग के कुछ सर्टिफिकेट होते हैं जो कुछ कॉलेज में ज़रूरत होती है, जैसे एनआईटी हमीरपुर है या और भी एनआईटी है जिनमें एंटी रैगिंग के सर्टिफिकेट की ज़रूरत होती है, वो कैसे बनाना होगा, और भी कुछ एफिडेविट है वो कैसे बनाने होंगे, इसका डिटेल से वीडियो हम प्रोवाइड करवा देंगे स्टूडेंट से। हालांकि अलग अलग इंस्टीट्यूट की, जैसे मैंने आपको बताया Physical Reporting का जैसे नोटिफिकेशन आता है वैसे ही आपका डॉक्यूमेंट लिस्ट का भी नोटिफिकेशन आता है अलग अलग NITs की वेबसाइट पे, वो डॉक्यूमेंट आपको कलेक्ट करके ले जाने होते हैं। जैसे एनआईटी जालंधर की वेबसाइट पर आ चुका है कि क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको कलेक्ट करने हैं। इसी प्रकार जमशेदपुर की वेबसाइट पे भी आ जाएगा, और भी जो NITs है सभी का इंडिविजुअल नोटिफिकेशन आएगा डॉक्यूमेंट के रिगार्डिंग, जिसको हम और अच्छे से एक्सप्लेन कर देंगे, पूरा डिटेल से हम आपको कल वीडियो में समझा देंगे। इसके साथ स्टूडेंट्स हमने सभी NITs के, सभी जीएफटीआई के, सभी इंस्टीट्यूट के प्रीमियम व्हाट्सअप ग्रुप बना दिए हैं। अगर आप भी उनको ज्वाइन करना चाहते हैं, अगर आप भी Physical Reporting के रिगार्डिंग या ऑनलाइन रिपोर्टिंग के रिगार्डिंग आप अपने डाउट्स क्लियर करना चाहते हैं, पूरा सपोर्ट लेना चाहते हैं, हर एक अपडेट आप पाना चाहते हैं रिपोर्टिंग के रिगार्डिंग, तो स्टूडेंट्स आप हमारे प्रीमियम व्हाट्सअप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, जिनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपका रिपोर्टिंग के रिगार्डिंग कोई भी डाउट आता है, कोई भी सवाल होता है, तो हमारे जूनियर काउंसलर से आप पिन करके आप डाउट क्लियर कर सकते हैं। हालांकि कॉल अलाउ नहीं है, आप चैटिंग के थ्रू अपने सारे डाउट क्लियर कर सकते हैं। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो देर किस बात की, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। स्टूडेंट्स से मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए इंतजार बनाए रखें। धन्यवाद।